हेलो दोस्तों, इस वक्त की एक बहुत अच्छी खबर सामने आ रही है उन सभी अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों के लिए जो लोग जापान में घूमने के लिए जाना चाहते थे। तो आपको बता दें कि जापान की गवर्नमेंट की तरफ से आज यहाँ पर यह अनाउंसमेंट कर दिया गया है कि वो दुनिया के 106 देशों के ऊपर से कोरोना वायरस टेस्ट के नियम को पूरे तरीके से हटाने के लिए तैयार हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, लेकिन इन 106 देशों में जो देश शामिल हैं उनमें से अमेरिका, ब्रिटेन और फ्रांस देश शामिल हैं। आज यहाँ पर जापान के विदेश मंत्रालय की तरफ से ये जानकारी दे दी गई है कि वो दुनिया के 106 देशों के इंटरनेशनल पैसेंजर्स को अपने देश में आने की अनुमति दे रहे हैं। लेकिन साथ ही साथ उन्होंने यहाँ पर ये भी जानकारी दी है कि जो लोग जापान में घूमने के पर्पज़ से आना चाहते हैं उन सभी लोगों के लिए अभी तक जापान की गवर्नमेंट ने अपने इंटरनेशनल बॉर्डर को चालू नहीं किया है। जी हाँ दोस्तों, जो लोग जापान में घूमने के लिए जाना चाहते हैं उन सभी लोगों के लिए अभी फ्लाइटें चालू नहीं हुई हैं। इसके अलावा यदि आप जापान में काम के पर्पज़ से जाना चाहते हैं तो अब आप बिना कोरोना वायरस टेस्ट के जापान में ट्रैवल कर सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों एक और बड़ी खबर यहाँ पर ब्रिटेन की तरफ से आ रही है। तो आपको बता दें कि ब्रिटेन से यूरोप के देशों में जाने के लिए जो फ्लाइटें ऑपरेट होने वाली थी उन सभी फ्लाइटों में से उनसठ फ्लाइटें आज यहाँ पर कैंसिल कर दी गई है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि ब्रिटिश एयरवेज ने अपनी इन फ्लाइटों को कैंसिल करने का कारण स्टाफ का शॉर्टेज बताया है, जिस वजह से ब्रिटिश एयरवेज यूरोप के देशों के लिए अपनी फ्लाइटों को कैंसिल कर दी है। इसके साथ साथ दोस्तों आगे बढ़ते हैं और एक और बड़ी खबर यहाँ पर यूएई की तरफ से आ रही है। तो आपको बता दें कि यूएई की एयरलाइंस कंपनी एयर अरबिया की तरफ से यहाँ पर ये जानकारी शेयर कर दी गई है कि वो जयपुर से अबू धाबी के लिए अपनी डायरेक्ट फ्लाइटों को 5 मई से चालू कर रही है। जी हाँ दोस्तों, जो लोग भी जयपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से अबू धाबी जाना चाहते हैं तो इन सभी लोगों के लिए एयर अरबिया 5 मई से अपनी डायरेक्ट फ्लाइटों की शुरुआत कर रही है। तो दोस्तों ये दो तीन लेटेस्ट अपडेट आ रही थी इस वक्त की अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों की तरफ से, जिसकी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में मिली है। वीडियो यदि आप लोगों को अच्छी लगी हो, काम की लगी हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और एयरलाइंस ट्रैवलिंग से आने वाली और भी खबरों की यदि आप जानकारी लेना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर फॉलो करके रखें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से ही हम आपको एयरलाइंस और ट्रैवलिंग से आने वाली सारी लेटेस्ट खबरों की अपडेट देते रहते हैं।